नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट लोकेंद्र कुमार और स्वागत करता हूं आपका basic science series YouTube channel में। आज जो हम एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में, हम एक्सपेरिमेंटली सीखने वाले हैं कि मॉलिक्यूलर डॉकिंग कैसे की जाती है। तो इसको इन सिलिको एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं। तो हम कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर यूज करके कोशिश करेंगे कि एक मॉलिक्यूल को एक प्रोटीन रिसेप्टर के ऊपर डॉक करेंगे। इसमें ये बायोइन्फॉर्मेटिक्स का एक इंपॉर्टेंट टूल है, एक बहुत ही बढ़िया टेक्निक है जिसके जिसके यूज से हम ये पता लगा सकते हैं कि एक मॉलिक्यूल किस तरह से इंटरेक्ट करता है दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ। इसके केस में क्या होता है कि प्रोटीन के साथ जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं उनकी इंटरेक्शन का हम पता लगा सकते हैं। और आप जानते हैं कि इस वीडियो में मैं इसी तरह के tutorial और लेक्चर्स वीडियो बनाता हूं जिसमें आपको डिटेल में बताने की कोशिश करता हूं। उसी सीरीज में ये वीडियो लेके आया हूं मैं, और इसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि ये सॉफ्टवेयर हैं, इसमें जो यूज़ होते हैं वो किस तरह आपने यूज़ करने हैं, कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स आपको ऑलरेडी चाहिए, और स्टेप बाय स्टेप हम सब फॉलो करेंगे। और जब ये कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों तो आपको पूरा आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से डॉकिंग करनी है किसी भी स्मॉल मॉलिक्यूल की एक रिसेप्टर के ऊपर। अगर आपका जो मॉलिक्यूल है वो अलग है, इसमें मैं एक एग्जांपल लेके चलूंगा, तो उसी तरह से आप जो है अपने मॉलिक्यूल को लेके भी इस tutorial को मेरे साथ साथ फॉलो भी कर सकते हैं। लेकिन जैसे एक क्राइटेरिया होता है कि उसमें प्रोटीन होनी चाहिए, स्मॉल मॉलिक्यूल होना चाहिए, तो इस तरह की जो है वो डिटेल्स जो है वो मैं आपको देता रहूंगा tutorial में। और ये थोड़ा लंबा चलेगा tutorial, और इसमें हम पूरी कोशिश करेंगे कि सारी चीज़ों को समझ सकें और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको ये भी कोशिश करूंगा कि समझा सकूं कि ये स्टेप हम क्यों कर रहे हैं और इसका सिग्निफिकेंस क्या है और इसमें जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो किस तरह से रिजल्ट्स उनको रीड करना है। तो आइए दोस्तों tutorial शुरू करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि मॉलिक्यूलर डॉकिंग कैसे की जाती है और इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करने की हम कोशिश करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। चलिए दोस्तों, स्टेप वन से फॉलो करते हैं। सबसे पहले तो हमें इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए एक प्रोटीन चाहिए होगी। मेरे केस में मैं प्रोटीन यूज करूंगा दोस्तों, उस प्रोटीन का नाम है लास आर प्रोटीन। तो अब इसका स्ट्रक्चर हमें कहीं से लेना पड़ेगा, तो इसका स्ट्रक्चर मैंने PDB की वेबसाइट से लिया हुआ है। मेरे जो इंग्लिश का जो यूट्यूब चैनल है उसमें मैंने PDB को किस तरह से यूज़ करना है और इस कैसे उससे एक्सट्रैक्ट करने हैं मॉलिक्यूल, PyMOL में कैसे देखने हैं, वो बहुत सारे वीडियो ऐसे बनाए हुए हैं, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। इसमें भी मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे करना है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये सारी फाइल्स मैंने एक्सट्रैक्ट करी हैं। ये सारा हम प्रोसीजर फॉलो करेंगे, बट ये ऑलरेडी जो मैंने एक्सपेरिमेंट किया था उसके जो अलग अलग मॉलिक्यूल्स हैं वो सेव किए हुए हैं मैंने। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि ये पर्टिकुलर मॉलिक्यूल है जो इस एक्सपेरिमेंट के लिए हमें एक्सट्रैक्ट करना है। अब ये मॉलिक्यूल क्या है, यहाँ इस साइड जो होता है इसके इंफॉर्मेशन दी होती है। जब आप इसको क्लिक करेंगे, ये PyMOL एक सॉफ्टवेयर है, इसमें ओपन हो रहा है। तो आ, सबसे पहले क्या चाहिए आपको, आपके कंप्यूटर में PyMOL इंस्टॉल होना चाहिए। और PyMOL को इंस्टॉल करने के लिए जो है बहुत ही सिंपल प्रोसीजर आपको फॉलो करना है। PyMOL की वेबसाइट पे जाके अगर आप पे नहीं कर सकते तो एजुकेशनल वर्जन इसको, इसका जो स्पेसिफिक एजुकेशनल वर्जन है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और और वो जो है विजुअलाइजेशन का काम अच्छे से करेगा विंडोज़ में। और आप लिनक्स यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये हमने यूज़ करना है। अब ये स्ट्रक्चर मैंने कहाँ से लिया है ना दोस्तों, ये इस पहला स्टेप है कि जो बिल्कुल ही नए हैं उनको पता ही नहीं कि स्ट्रक्चर क्या है और कहाँ से लिया हुआ है। तो इस स्ट्रक्चर को हम लेते हैं PDB की वेबसाइट से। और आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर का जो नाम है structure of P aeruginosa Las R ligand binding domain bound to its auto inducer. तो यहाँ पे इस इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको थोड़ी सी बायोकेमिस्ट्री मॉलिक्यूल्स की पता होनी चाहिए, आपकी प्रोटीन्स की बायोकेमिस्ट्री, जो पर्टिकुलर प्रोटीन आप यूज़ कर रहे हैं उसकी बायोकेमिस्ट्री का नॉलेज होना चाहिए। यूजुअली तभी हम लोग मॉलिक्यूलर डॉकिंग करते हैं कि हमें पता होता है कि इसमें जो है ये एक एंजाइम है, ये एक आ, आ, ऐसी प्रोटीन है जो डीएनए के साथ बाइंड करती है और स्मॉल मॉलिक्यूल्स के साथ भी बाइंड करते हैं। तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर होते हैं जो आपको ऑलरेडी पता होने चाहिए। तो इसकी जो आईडी है यहाँ पे देखिए ये मेंशन की हुई है टू यू वी ज़ीरो, राइट। तो अगर PyMOL से एक्सट्रैक्ट नहीं करना है तो आप गूगल में जा सकते हैं और PDB की वेबसाइट पे जाइए, इस तरह से PDB टाइप कीजिए, PDB, और ये आपको डायरेक्ट PDB के होम पेज पे लेके जाएगा। यहाँ सर्च में जो है आपने फोर यू वी ज़ीरो, ये आपको ऑप्शन भी दे रहा है यहाँ पे। सॉरी, मुझे लगता है कि मैंने आईडी जो है सही से नहीं नोट करी है। देखिए यहाँ पे टू यू वी है, तो फोर यू वी जो है ये स्ट्रक्चर हो गया। हमने क्या करना है कि हमने करेक्ट आईडी जो एंटर करनी है, तो आपको ये जो है करेक्ट आईडी पे लेके जाएगा जो है टू यू वी ज़ीरो. ठीक है दोस्त, तो यहां से अब आपने डाउनलोड करनी है फाइल PDB फॉर्मेट जो है वो डाउनलोड करना है। जब आप क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि वो फाइल जो है आपके डाउनलोड फोल्डर में जा, फोल्डर में जा चुकी है। और आप देखिए वही सेम फाइल एकदम से ओपन हो गई, क्योंकि मेरे कंप्यूटर में इस तरह सेटिंग है कि वो PyMOL में इमीडिएटली उसको ओपन करके मुझे विजुअलाइज कर देता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइल ओपन हो गई। अब इसको प्रोसेस करना है दोस्तों।
<coughs> सॉरी, तो इसको प्रोसेस क्यों करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है यहाँ पे। तो अगर मैं अपने लास्ट आर वाले फोल्डर में चला जाता हूँ, वहाँ मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो फाइल मेरे पास है इसको ओपन करता हूँ मैं, तो आप देखेंगे कि टाई, ट्राई, सॉरी, टेट्रामेरिक स्ट्रक्चर है। इसमें चार, चार जो हैं वो चेन्स हैं। तो कैसे आप नोट कर सकते हैं, यहाँ देखिए आप आ, आ, जो है राइट साइड में, अभी तो मेरा जो है वो स्क्रीन दिख रही होगी, उसके साइड में यहाँ पे PyMOL में ऑप्शन होता है कि आप जो है चेन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप चेन सेलेक्ट कीजिए तो आप देखेंगे एक चेन, दो चेन, तीन होगी और ये चौथी। तो जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो आप देख रहे हैं कि इतनी सारी चेन्स हैं इसमें। तो हमें क्या करनी है, एक तो ये चेन्स डिलीट करनी है और जो ये वाटर मॉलिक्यूल्स है ना ये भी डिलीट करने हैं। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये हो जाती है कि आपको PyMOL आना बहुत ज़रूरी है। PyMOL की कौन सी कमांड्स होती हैं, कैसे आप चेन्स डिलीट, डिलीट कर सकते हैं। तो आप जो है इसमें जो कमांड, कमांड्स होती हैं यहाँ पे ऐड कर सकते हैं चेन्स को डिलीट करने के लिए, या आप इसको सिंपल माउस से सिलेक्ट करके भी डिलीट कर सकते हैं। ये जो ऑप्शंस हैं यहाँ पे मैं एक दिखा देता हूँ आपको डेमो। जैसे ये तीन चेन्स मुझे नहीं चाहिए तो मैं डिलीट करूँगा, तो यहाँ पे S E L E यानी सिलेक्शन का ऑप्शन है, तो ऑल में जाके आपने रिमूव एटम कर देना। तो आपके पास ये देखिए सिर्फ एक जो जिसमें आप इंटरेस्टेड हैं वो डोमेन जो बच गया यहाँ पे। तो अब क्योंकि ये सारे सिमिलर थे तो आपको सिर्फ एक ही डोमेन चाहिए उस प्रोटीन का, और इन सभी में जो है वो सिमिलर लाइगेंड जो है वो प्रेजेंट है, जिसको ऑटो इंड्यूसर कह रहे हैं यहाँ पे। तो मैं आपको जूम इन करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। ये जो है ना, अभी तो चेन्स में हम लोग इसको मैं रेजिड्यू में कर देता हूँ। तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ दोस्तों कि थोड़ा PyMOL का नॉलेज होना जरूरी है, किस तरह लाइगेंड को सेलेक्ट करना हमने। तो देखिए मैंने सिर्फ लाइगेंड सेलेक्ट किया, इसको मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूँ इसका, ताकि ये दिखे आपको। तो आप देखते हैं रेड में, देख रहे हैं कि रेड में जो है वो ऑटो इंड्यूसर मॉलिक्यूल, इसको आप सेंटर कर सकते हैं इस तरह। थोड़ा सा जूम इन करके ये देखिए आप यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लाइगेंड मॉलिक्यूल। तो अब डॉकिंग जब हमने करनी है तो इसको हटाना है इस मॉलिक्यूल को और इसको सेव करना है एज ए PDB file. तो इसमें ऑब्जेक्टिव क्या कर, करना है इस पर्टिकुलर जो हम वीडियो tutorial फॉलो कर रहे हैं, इसमें ऑब्जेक्टिव ये है कि इस पर्टिकुलर लाइगेंड को हटा के हमने इसी लाइगेंड को इसी पोजीशन पे डॉक करना है बेसिकली करना। अगर आपको ये पता लग जाता है तो आप कोई भी मॉलिक्यूल जो है वो डॉक कर सकते हैं। और ये एक तरह का कंट्रोल एक्सपेरिमेंट भी होता है कि आपकी सारी जो कंडीशंस हैं वो क्या ऑप्टिमाइज्ड हैं कि या नहीं है। तो जब भी आप डॉकिंग करते हैं एक पोजीशन सेलेक्ट करते हैं, अगर लाइगेंड वहाँ पे है, अगर नहीं तो पूरा स्ट्रक्चर भी आप दे सकते हैं कि आप पूरा स्ट्रक्चर सेलेक्ट कीजिए, जहाँ उसको जो उसकी मोस्ट स्टेबल पोजीशन होती है वो मिलती है तो वहाँ पे वो जाके बाइंड करेगा। तो इस तरह से जो है भी आप कर सकते हैं इसको। और कंट्रोल एक्सपेरिमेंट जो है वो मैं आपको बता चुका हूँ कि इसमें क्या करना है कि हमने वही लाइगेंड जो है अभी जो जिस पोजीशन पे है उस पोजीशन से से हटा के सेम उसी पोजीशन पे उसी पोजीशन पे हमने डॉक करना है। तो ऑब्जेक्टिव ये है। तो इसमें क्या करना होगा मुझे, सबसे पहले तो ये जो आ, जो रेड डॉट्स देख रहे हैं आपको ये रिमूव करने हैं, ये वाटर्स हैं, ये रिमूव करेंगे हम। और आप कैसे कर सकते हैं, PyMOL में आप यहाँ पे जो आपका स्ट्रक्चर है इसमें ए में सेलेक्ट कीजिए और रिमूव वाटर कीजिए और ये मॉलिक्यूल आपके जो हैं वो हट गए। उसी तरह मैंने आपको बताया था कि इस तरह आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं और सिलेक्शन में जाके रिमूव एटम कीजिए, आपका जो है वो पर्टिकुलर लाइगेंड मॉलिक्यूल भी हट गया। तो अब इस स्ट्रक्चर को आपने सेव करना है। तो इस स्ट्रक्चर को जब आपने सेव कर लिया, ये स्ट्रक्चर सेव्ड हो गया ऑलरेडी, तो आपके पास PDB इस पर्टिकुलर प्रोटीन का स्ट्रक्चर सेव्ड हो गया। इसको मैं कहूंगा लास्ट आर प्रोटीन ओनली। और जो पर्टिकुलर लाइगेंड है वो इसी तरह से आपने क्या करना है कि प्रोटीन को सिलेक्ट करके प्रोटीन को डिलीट करना है और लाइगेंड को सेव करना है, उसको ligand only as a PDB file save कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे इसको क्लोज कर देता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि देखिए मैंने AHL only इसी तरह से बहुत ही सिंपल तरीके से इसको देखिए ये ये जो वो लाइगेंड मैं आपको दिखा रहा था ऑटो इंड्यूसर मॉलिक्यूल, उसको सेव कर लिया। तो सेव कैसे करना है, जब आप सारा डिलीट कर देंगे तो फाइल यहाँ पे फाइल में जाके आ, और इसमें आपको ऑप्शन आएगा एक्सपोर्ट मॉलिक्यूल। एक्सपोर्ट मॉलिक्यूल में PDB में आपके पास ऑप्शन होते हैं यहाँ पे। तो अगर आप इसको <clears throat> save करेंगे तो ये आपको डायरेक्ट करेगा कि किस फोल्डर में आपने सेव कर रहे हैं। यहाँ पे ये दिखा रहा है लास्ट are में आपने सेव करना है। तो ये देखिए यहाँ पे PDB CIF का फोल्डर आ रहा, ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपने PDB करना है। तो PDB करने के बाद इसको आप नाम दे सकते हैं लास्ट आर ओनली, जैसे आप देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी ये किया हुआ है। तो ये सेव, सॉरी लाइगेंड ओनली या HN only, तो ये सेव हो जाएगा। तो इसी तरह से आपने जो है लाइगेंड का स्ट्रक्चर सेव करना है PDB, और आप जो है आ, दूसरा जो रिसेप्टर मॉलिक्यूल है इसके केस में लास्ट लास्ट आर जो है उसको भी आपने सेव करना है। तो मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूं। तो ये देखिए आपके पास प्रोटीन भी सेव हो गया। तो अब आपके पास क्या है कि ligand as a PDB file save है और आपके पास receptor as a PDB file save है। जब आपके पास ये दोनों जो है सेव्ड हो जाते हैं तो आप जो है फर्दर स्टेप, जो इंपॉर्टेंट स्टेप है इसमें डॉकिंग का, जो कि हमें जो है एक पोजीशन देनी होती है मॉलिक्यूल को कि वो डॉक कहाँ पे करे, वो करना है। तो उसमें क्या करेंगे दोस्तों हम, उसमें मैं दिखाता हूँ आपको कैसे करना है। तो <clears throat> पहला सॉफ्टवेयर मैंने आपको बता दिया कि PyMOL इंस्टॉल्ड होना जरूरी है। दूसरा, आपके पास ऑटोडॉक टूल्स होना चाहिए इंस्टॉल्ड कंप्यूटर में। तो आप ऑटोडॉक टूल्स टाइप करेंगे तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ऑटोडॉक टूल्स 1.5.6। तो जो भी अपडेटेड वर्जन चल रहा है आप उसको इंस्टॉल कीजिए, तो आपके पास जो होगा इस तरह से लोडिंग होना शुरू हो जाएगी सॉफ्टवेयर की, और आप देखेंगे कि ये जो है इसका इंटरफेस जो है आपके पास आ गया। अब इसमें सबसे पहले आपने क्या करना है, इसमें ऑब्जेक्टिव ये है बेसिकली दोस्तों कि <clears throat> जब ऑटोडॉक जो है वो डॉकिंग परफॉर्म करेगा, इसमें जो फाइल जो होती है PDB QT format में होनी चाहिए, तभी जो है ये एक्सपेरिमेंट वैलिड होगा। PDB फाइल से आप नहीं कर सकते, तो आपको एक सेव करनी है, ऑप्टिमाइज करना है स्ट्रक्चर को, उसके बाद जो है वो डॉकिंग की कमांड देनी है इसमें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं इसमें ऑप्टिमाइजेशन। तो इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ। तो ये है दोस्तों आपका ऑटोडॉक टूल्स का सॉफ्टवेयर का इंटरफेस, जहां पे आपने जो है ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करना है। तो सबसे पहले पहला जो हमने काम करना है वो ये है दोस्तों कि इसमें जो कोऑर्डिनेट्स की इंफॉर्मेशन है जहां पे आपने मॉलिक्यूल को डॉक करना है वो एक्सट्रैक्ट करनी जरूरी होती है, और वही हमने करनी है। सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें जो हमारा प्रोटीन मॉलिक्यूल है, क्योंकि हमने जो डॉकिंग करनी है वो स्मॉल मॉलिक्यूल को लेके उस प्रोटीन मॉलिक्यूल के ऊपर जो हमने उसको डॉक करना है, और ये इंफॉर्मेशन जो है वो कहाँ पे डॉक करना है वो एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स के फॉर्म में हमारे पास होनी चाहिए। तो अभी मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि <clears throat> जब आप इस तरह से प्रोटीन लोड कर देते हैं, तो मैंने यहाँ पे डायरेक्टली इसको ड्रैग किया है, आप यहाँ से अलग तरीके से भी लोड कर सकते हैं, वो मैं आपको डिटेल में बाद में बताऊंगा। अभी ज़रा ये जान लेते हैं कि किस तरह से कोऑर्डिनेट की कोऑर्डिनेट्स की इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी है। तो अगर ये प्रोटीन है आपके पास और जो स्मॉल मॉलिक्यूल है उसको भी लोड कर देते हैं, तो आप देख रहे हैं मैंने दोनों को लोड कर दिया है यहाँ पे। तो आप ग्रीन में देख सकते हैं यहाँ पे कि हमारा जो स्मॉल मॉलिक्यूल है वो यहाँ पे आ, दिख रहा है, क्योंकि ये जो हमने स्ट्रक्चर लिया था और ये मॉलिक्यूल उसी पोजीशन में प्रेजेंट था और उसी पोजीशन में हमने इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया है, तो ये इजी हो जाता है इसके केस में। आ, तो ये बेसिकली जो आपका कंट्रोल एक्सपेरिमेंट के केस में आपके पास अगर मॉलिक्यूल पता है आपको, तो आप जो है ये इंफॉर्मेशन बहुत इजीली एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अगर पता नहीं है तो आप पूरा जो है प्रोटीन को एज ए ग्रिड बॉक्स जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये वो कैसे करना है मैं बताता हूँ आपको। ग्रिड में जाके ग्रिड बॉक्स पे टाइप करना है तो आपको ये एक नई छोटी सी विंडो अपीयर होगी यहाँ पे। तो अभी क्या करना है आपने, अगर आप थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं इसको तो आप देखेंगे कि ये देखिए यहाँ पे एक बॉक्स सा बना हुआ है और ये एक इस थ्री डायमेंशनल स्पेस में कहीं अलग से पड़ा हुआ है। तो इसको हमने मूव करना है और इसको पहुंचाना है इस पर्टिकुलर प्रोटीन के पास। तो इससे जो है ये देखिए यहाँ पे रेड, ग्रीन और ब्लू ऑप्शंस हैं, X centre, Y centre, Z centre के भी ऑप्शन है। तो आप इनको इस तरह से मूव कर सकते हैं। ये देखिए, तो आप देख सकते हैं कि ये मूव हो रहा है। तो मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको, ये लग रहा है कि काफ़ी काफ़ी दूर है उस स्पेस में आ, उस पर्टिकुलर प्रोटीन से। इसका थोड़ा सा स्ट्रक्चर भी मैं चेंज कर देता हूँ। बहुत अजीब सा ही स्ट्रक्चर दिखा रहा है ये बॉक्स का। मुझे लग रहा है कि क्योंकि ये काफ़ी दूर है इसलिए ऐसे दिख रहा है। तो अब जो है धीरे धीरे जो है आप जूम इन कर सकते हैं और देख आप देख सकते हैं कि अभी काफ़ी सी अभी टाइम लगेगा इसको नज़दीक आने में, काफ़ी दूर जो है इसने दिखाया है इसको। तो इस तरह से जो है आपकी प्रोटीन की जिस जो भी पोजीशन होगी उसके हिसाब से जो है वो आपका जो है बॉक्स होगा। और आप देख रहे हैं यहाँ पे कि ब्लू साइड ब्लू साइड है, रेड साइड है और ग्रीन साइड है। तो आप जैसे रेड रेड की तरफ इसको करना शुरू करेंगे तो आ, किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है। अगर आप रेड को मूव करेंगे तो आप देखेंगे कि मैं रेड रेड फेस को मूव कर रहा हूं तो ये प्रोटीन के काफ़ी करीब पहुंच गया, ये देखिए। और ग्रीन से इसको ग्रीन की तरफ मोड़ सकते हैं आप। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो क्लोज मॉलिक्यूल इसके आ गया है, लेकिन इसी तरह से इसको मूव करते रहना होता है दोस्तों। तो मुझे लग रहा है कि अभी भी थोड़ी सी ज़रूरत है। अब मैं इसका जो है ना साइज आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ। तो आप देखेंगे कि इस पर्टिकुलर प्रोटीन को ये कवर कर लेगा। तो अगर आप जैसे इसको इस इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, फिर आपको थोड़ा सा रेड डायरेक्शन में भी मूव करना पड़ सकता है। बेसिकली आइडिया ये है कि आपको जो है वो इस ग्रिड बॉक्स के के साथ इस प्रोटीन का जो है वो पर्टिकुलर पॉइंट ढूंढना है जहां पे आपका लाइगेंड मॉलिक्यूल प्रेजेंट है। तो आप देखिए इस तरह से आप मूव कर सकते हैं इसको।
तो देखिए, अगर आपने पूरा प्रोटीन को देना है तो आप जो है वो बॉक्स थोड़ा सा बड़ा भी बना सकते हैं और इसको जो है आप इस तरह से मूव कर सकते हैं। थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ मैं अब, क्योंकि बॉक्स अब काफ़ी नज़दीक आ चुका है। आप देख रहे हैं कि काफ़ी क्लोज हम आ चुके हैं। तो इस तरह अगर आप पूरी प्रोटीन को कवर करना चाहें, चाहते हैं तो आप बॉक्स थोड़ा सा बड़ा बना सकते हैं। और वो सारी इंफॉर्मेशन कहाँ स्टोर हो रही है, इंपॉर्टेंट बात ये है। तो आप ये वैल्यूज़ देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो वैल्यूज़ हैं ये आपको चाहिए होती हैं। ये जो पर्टिकुलर वैल्यूज़ हैं एक्स वाई जेड डायमेंशंस की और एक्स सेंटर वाई सेंटर और जी सेंटर की वैल्यूज़ आपको चाहिए होती है, वो मैं आपको बताता हूँ। तो मैंने <clears throat> एक तरह से आपको बता दिया कि इस तरह आप मूव करेंगे तो आपको जो है इंफॉर्मेशन ये जो है मिल जाएगी और आप इसको स्टोर कर सकते हैं। तो इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ, तो आपको उसी फोल्डर में लेके जा रहा हूँ मैं, वहाँ दिखाऊंगा आपको जो डेमो फोल्डर है। इसमें मेरे पास एक टेक्स्ट फाइल है और टेक्स्ट फाइल में आप देख रहे हैं यहाँ पे ये जो इंफॉर्मेशन होती है ये इंपॉर्टेंट है मॉलिक्यूलर डॉकिंग परफॉर्म करने के लिए। तो यहाँ पे ये देखिए centre X, centre Y, centre Z, size X, size Y, size Z, ये मैंने इंफॉर्मेशन ली है कहाँ से, यहाँ से। तो साइज हो गया आपके पास, एक्स सेंटर की इंफॉर्मेशन, वाई सेंटर की और जेड सेंटर की आपके पास आ गई। तो ये आपने नोट डाउन कर लेनी है और ये ऐसी जो है एक टेक्स्ट फाइल में जिसका नाम आपने रखना है config.txt, उसमें सेव करनी है। तो उसमें सबसे पहले ऑप्शन होगा रिसेप्टर का। रिसेप्टर इज इक्वल टू जो रिसेप्टर का नाम है इसके केस में लास आर ओनली, और आपने एक्सटेंशन भी लिखना है डॉट PDB क्यू टी, क्योंकि डॉकिंग करने के लिए PDB क्यू टी फाइल जो है वो होना जरूरी है। तो मैं आपको दिखाऊंगा जब हम ओपन करेंगे तो किस तरह से ये ऑप्शन आपको दे देता है उसको इमीडिएटली सेव करने का। एनीवेज, uh, तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है लाइगेंड का। लाइगेंड आप लिखेंगे और लाइगेंड का जो नाम होगा वो आप लिखेंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ए एच एल ओनली जो है लाइगेंड है, वो जो स्मॉल मॉलिक्यूल मैंने आपको दिखाया था। उसके बाद एक्स सेंटर, वाई सेंटर और जेड सेंटर की इंफॉर्मेशन है और साइजेस की इंफॉर्मेशन है जो आप वहां से ग्रिड बॉक्स से ले सकते हैं। अब ये एग्जॉस्टिवनेस का ऑप्शन भी आ जाता है कि आपकी जो है कितना आप, आपके पास कंप्यूटर में मेमोरी है और कितना आप उसको एक्सटेंसिवली रन करके वो पोजीशन ढूंढना चाहते हैं। तो नॉर्मली जो अगर वर्चुअल स्क्रीनिंग करते हैं तो इसको 8 या 16 रख सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको थोड़ा आपके पास मेमोरी कंप्यूटर में अच्छी है, आपके पास कंप्यूटर अच्छा है, तो आप अगर आप सिंगल एक्सपेरिमेंट रन कर रहे हैं तो 64 भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे 64 यूज़ कर रहा हूँ इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट में। तो आप देखेंगे कि किस तरह से वो पोजीशंस वो ढूंढता है पर्टिकुलर उस लाइगेंड की उस रिसेप्टर के अंदर। तो दोस्तों अब ये इंपॉर्टेंट बात ये होगी कि यहाँ पे हमारे पास कोऑर्डिनेट की कोऑर्डिनेट्स की इंफॉर्मेशन आ गई। पहले हमने प्रोटीन डाउनलोड की, उसके जो है अनवांटेड डोमेन से वो डिलीट किए, उसके बाद उसके जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो डिलीट किए, तो हमारे पास जो है वो PDB फाइल में सेव हो गए। अब देखिए यहाँ पे मेरे पास PDB क्यूटी फॉर्मेट में है, वो PDB में नहीं है। तो वो कैसे करना है, तो जब मैं यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको कि यहाँ पे ऑलरेडी पहले मेरे पास जो है PDB में थे, उसके बाद कन्वर्ट हुए हैं, तो वो इसी से ही आप कन्वर्ट जो है वो कर सकते हैं। वो कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। इसको मैं एक बारी क्लोज कर लेता हूँ, तो शुरू से आपको दिखाता हूँ ताकि आपको जो है अच्छे से आइडिया हो जाए कि किस तरह से आपने इसको करना है। तो मैं फिर से ऑटोडॉक टूल्स जो है वो ओपन करूंगा। आप देखेंगे कि सेम आपके पास वही इंटरफेस सॉफ्टवेयर का आएगा। और ये ज़रूरी है कि आपके पास जो है वो ये PyMOL का नॉलेज होना ज़रूरी है, PDB जो वेबसाइट है उस उसका नॉलेज होना भी ज़रूरी है, मॉलिक्यूल्स का नॉलेज होना ज़रूरी है, और ऑटोडॉक टूल्स को कैसे यूज़ करते हैं वो भी थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन अगर अगर आपके पास हो तो वेल एंड गुड, बाकी मैं आपको दे ही रहा हूँ। तो दोस्तों आप देखिए यहाँ पे क्या करना आपने, PDB QT किस तरह से कन्वर्ट होगा देखना आपने। यहाँ पे ग्रिड में जाके मैक्रोमोलिक्यूल में जब आप करेंगे ना, यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आएगा आपके पास। जब ओपन का ऑप्शन आएगा तो ये आपको डायरेक्ट करेगा कि कहाँ से आपने जो है वो फाइल लेनी है। तो आ, मैंने डेस्कटॉप में वो फाइल रखी हुई है, तो मुझे डेस्कटॉप को इसको डायरेक्ट करना पड़ेगा। डेस्कटॉप में आपका जो फोल्डर मैं आपको दिखा रहा था कि लास्ट आर फोल्डर में, लास्ट आर फोल्डर के जो आ, अंदर आपके पास आ, यहाँ पे ये देखिए, ये कई बार क्या होता है ना, आप ढूंढते हैं PDB फाइल ढूंढने की कोशिश करते हैं, सिर्फ आपको PDB QT दिखाता है। क्यों? क्योंकि राइट साइड में यहाँ पे आप देख रहे हैं कि PDB QT का ऑप्शन ही सिलेक्टेड है। यहाँ पे आपने ऑल फाइल्स करना है तो सारी जो है ऑप्शंस आपको मिलनी शुरू हो जाएंगी। तो अब यहाँ पे आपने PDB किया, लास्ट आर ओनली PDB किया क्योंकि ये PDB फाइल है। और जब आप ऐसे करेंगे तो आप देखेंगे कि एक ऑप्शन देगा आपको यहाँ पे, ये जो इसको जो है उस प्रोटीन को जो है पूरा मॉलिक्यूल को स्टडी करता है, और उसके बाद आपको जो है ऑप्शन आता है इसको प्रोटीन को कॉन्फ़िगर करने के लिए आपको अलग अलग ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पे आप ओके करेंगे तो आप देखेंगे कि ये देखिए ऑप्शन आपको इमीडिएटली इसने ओके करते ही दे दिया कि लास्ट आर को PDB QT आप आपको सेव करना पड़ेगा अगर आप डॉकिंग करना चाहते हैं तो। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन आ गया, तो आप इस तरह जहाँ पे आपको सेव करना है वहाँ पे सेव कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी वहाँ पे सेव करके आपको बता दिया था, तो मैं उसी को ओपन करूंगा। तो इसको मैं बंद कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आपने क्या करना है कि दोनों जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको ओपन करना है। तो इसको आ, मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि मुझे PDB क्यूटी को ओपन करना है। तो पहले ऐसा करता हूँ मैं कि लाइगेंड को ओपन करता हूँ। लाइगेंड इनपुट ओपन इस तरह करना आपने, ये ज़रूरी है। जो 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 प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ वो फॉलो करना ज़रूरी है। तो आप देखेंगे जब लाइगेंड को ओपन करूँगा मैं तो फिर से मुझे उस पर्टिकुलर फोल्डर में जाना पड़ेगा। डेमो में मेरे पास लाइगेंड है, राइट, ओपन। सो PDB QT मैंने ओपन कर दिया। तो ये आपको पूछेगा उसके बॉन्ड्स के बारे में, आपने ओके करना है। तो आपके पास जो है लाइगेंड सेपरेटली यहाँ पे आ गया, इसको मूव कर सकते हैं आप। और लाइगेंड को भी आप सेव कर सकते हैं। लाइगेंड आउटपुट अगर आपने करनी है सेव एज है PDB QT, आप इसको सेव कर सकते हैं। तो आपने इसी तरह जो प्रोसेस है उसको फॉलो करके इसको सेव करना है, ठीक है दोस्तों। अब जो ग्रिड में जाके मैक्रो मॉलिक्यूल में जाके ओपन करना है आपने, फिर आपको लासार में फोल्डर में या जहां भी आपका जो प्रोटीन आपने सेव की है, तो मैंने यहाँ पे अब मुझे वो रिसेप्टर भी देना पड़ेगा। तो आपके पास ये देखें कि प्रोटीन भी आ गई है और लाइगेंड भी आपके पास आ गया। तो यहाँ आप देख सकते हैं एच एल लासार, तो आपके पास जो है दोनों जो रिक्वायर्ड मॉलिक्यूल है वो आ गए। अब आपने क्या करना है कि नेक्स्ट स्टेप है, इसमें जो है प्रोटीन में आपको जो आ, जो पोलर हाइड्रोजन्स होते हैं वो ऐड करने होते हैं। वो ऐड करने क्यों होते हैं? क्योंकि जो डॉकिंग करनी है आपने वो इस तरह से होनी चाहिए, सारा स्टैंडर्डाइज होना चाहिए। और जो एक्सपेरिमेंटल कंडीशंस होती हैं जितना हम उसके क्लोज जा सकते हैं उतना क्लोज जाने की कोशिश करते हैं। एडिट में आएगा आपके पास option hydrogen add, add hydrogen और पोलर ओनली हाइड्रोजन करके आपने इसको इस तरह से करना है। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है हाइड्रोजन जो है पोलर हाइड्रोजन जो है ऐड हो गई हैं। अब जब आपने ये सारे स्टेप्स फॉलो कर लिए हैं तो एक इंपॉर्टेंट स्टेप दोस्तों अब रहता है हमारा डॉकिंग करने से पहले, वो ये है कि जो लाइगेंड मॉलिक्यूल है इसके हमने बॉन्ड्स जो हैं वो डिटेक्ट भी करने की कौन कौन से बॉन्ड जो हैं वो रोटेट हो सकते हैं। वो कैसे करने हैं दोस्तों हमने कि हमने लाइगेंड में जाके टॉर्जन ट्री जो है उसमें जाके एक ऑप्शन होता है डिटेक्ट रूट, तो वहां पे क्लिक करना है और आप देखेंगे कि ये ऑटोमेटिकली वो सिलेक्ट कर लेगा। तो जब ये आप कर लेंगे उसके बाद ही आपने जो है नेक्स्ट स्टेप में जो है वो एंटर करना है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है आप आपका दोस्तों कि आपके पास लाइगेंड आ गया, ये आ गया, अब आपने कमांड देनी है डॉकिंग की। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपके जो फोल्डर हैं जिसमें आपने ये पर्टिकुलर प्रोग्राम रन करना है उसमें एक एक्स्ट्रा चीज होनी चाहिए। ये डेमो में मैं रन कर रहा हूं तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये एक वीना ई एक्स सी फाइल है। तो जब आप ऑटोडॉक टूल्स को इंस्टॉल करते हैं तो ये एक फाइल जो है आपके सी ड्राइव में सेव हो जाती है। तो आपको पता ही है कि एग्जीक्यूटिबल फाइल जो होती है सी ड्राइव में एक पर्टिकुलर पॉइंट पे एक पर्टिकुलर फोल्डर में सेव होंगी, वहां से आपने ये फाइल लेनी है। नहीं तो आप जो है इसकी इसका जो जो आपका जो जब आप रन करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कमांड, उसमें उसमें भी इसकी इंफॉर्मेशन जो है इस पर्टिकुलर फाइल की जो है वो कहाँ पे है वो दे सकते हैं। तो दोनों केसेस में जो है वो आराम से हो जाता है। तो मैं क्या करता हूँ कि वो एग्जीक्यूटिव फाइल जो है वो वहाँ पे सेव कर लेता हूँ फोल्डर में, फिर मुझे वो डायरेक्ट नहीं करना पड़ता कि वो सी ड्राइव में कहाँ पे है। दोनों केसेस में आप बेसिकली इस पर्टिकुलर फाइल की जो लोकेशन है वहाँ पे आप इसको जो है डायरेक्ट करना जो है ज़रूरी है जब आप ये कमांड रन करेंगे तो। तो आपने अब जो मुझे लग रहा है कि हमारे पास सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, और एक जो फाइल जो मैं आपको बता रहा हूँ वो भी होनी चाहिए यहाँ पे, ये वाली फाइल config.txt file, इसमें ये इंफॉर्मेशन हम डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। तो दोस्तों अब जब आपके पास ये सारी फाइल्स एक एक सारी फाइल्स जो हैं एक फोल्डर में सेव हो गई हैं, तो इसके केस में मेरे पास डेमो एक फोल्डर है उसमें सेव हुई हैं सारी फाइल्स। तो अब जो है हमने यूज़ करना है कमांड प्रॉम्प्ट का, जो विंडोज़ में जो कमांड प्रॉम्प्ट ऑप्शन होता है, यहाँ पे आप टाइप करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करेंगे। इसको यूज करना है ताकि हम Autodock Vina जो ऑटोडॉक टूल है उसको जो है रन कर सकें। अब मुझे क्या यहाँ पे इस पर्टिकुलर विंडो से इसको डायरेक्ट करना पड़ेगा कि जो है मेरा फोल्डर वो कहाँ पे है। तो प्रॉपर्टीज में जाएंगे आप, बेसिकली उस फोल्डर पे क्लिक कीजिए और प्रॉपर्टीज में जाइए, आपको जो है इंफॉर्मेशन यहाँ पे ये मिल जाएगी। तो आप ये जो है इसकी लोकेशन जो है कॉपी कर सकते हैं, बाकी यूजुअली सीडी कर सकते हैं आप वन, अगर आपको वो रहता है तो यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन दे के एंटर कीजिए। तो आप देखिए यहाँ पे कि अभी लास्ट आर जो है वो लास्ट आर डॉकिंग फोल्डर में हो। तो सी डी डेमो अगर मैं करूँगा तो अब डेमो फोल्डर के अंदर मैं आ गया हूँ। तो डेमो फोल्डर में आपको दिखाता हूँ कि हमारे पास अभी डेमो फोल्डर में क्या है। डेमो फोल्डर जो है उसमें हमारे पास चार जो इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं जो हमारी डॉकिंग के लिए इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पे हैं। अब आइए दोस्तों कमांड रन करते हैं। इसके लिए हमें जो कमांड रन करनी होती है बहुत ही सिंपल कमांड रन करनी होती है हमें इसके लिए। तो इसके लिए काफ़ी सिंपल जो है कमांड हमें रन करनी होती है दोस्तों, और वो रहती है कि वीना डॉट ई एक्स ई, ये जो वो फाइल होगी जो एग्जीक्यूटिबल फाइल में आपको बोल रहा था, उसके बाद दो डैश दे के कॉन्फ़िग और जो कॉन्फ़िग फाइल है उसका जो है आपने इसको लिंक जो है वो देना है, टेक्स्ट देना है। जब आप एंटर करेंगे कोई जो है वो मिस्टेक नहीं करनी है, ठीक है। तो आपने vina V I N A dot E X E space dash dash config space config dot T X T, तो आप config dot T X T को भी मेंशन कर रहे हैं और वीना डॉट ई एक्स ई को भी मेंशन कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा, जो आपकी फाइल है वो ये एग्जीक्यूटिव फाइल रन कर रही है इस वक्त जो है वो डॉकिंग शुरू हो चुकी है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि ये जो है सर्च होना शुरू हो गया है, ये जो स्टार्ट कर दिया है इसने पर्टिकुलर पोजीशन को सर्च करना मॉलिक्यूल ने। और आप देख रहे हैं यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा, reading input done, setting up the score function is done, analysing the binding site done. और uh, फिर ये जो है जब तक 100% तक पहुंचेगा तब तक जो है थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें। और उसके बाद क्या हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट वो पोजेज आ जाएंगे। वो पोजेज क्यों आएंगे मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जो हमारा जो कॉन्फ़िग डॉट फाइल है ना, कॉन्फ़िग डॉट टी एक्स टी फाइल है, उसमें हमने यहाँ पे देखिए आउटपुट का एक दिया हुआ है। ये मैंने डिस्कस नहीं किया था, सॉरी, जो जब मैं डिस्कस कर रहा था कॉन्फ़िग डॉट ई एस टी को ये रह गया था। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आउट, आउट मीन जो आउटपुट फाइल है उसको किस तरह सेव करना है आपने। तो यहाँ पे docking S R S R O underscore A H L का नाम दिया हुआ ऑलरेडी मैंने एक्सपेरिमेंट का। तो इस, इस फॉर्मेट में जो है वो एक P D B Q T file dot P D B Q T आपने यहाँ पे एक्सटेंशन दी हुई है, तो ये सेव हो जाएगी। उसमें क्या होगा, वो जो पोजेज होंगे लाइगेंड के टॉप 9 पोजेज, पोजेज जो होते हैं, कई बारी आप देखेंगे कि कम भी आपको मिलते हैं, कई बारी डॉकिंग अच्छे से ना रन हुई हो, आ, लेकिन जो है वो पोजेज मिलेंगे और आप देखेंगे कि आपके पास रिजल्ट्स भी आ जाएंगे, क्योंकि रिजल्ट्स जो है वो कमांड विंडो में ही हाईलाइट हो जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, तो रिजल्ट हमारे पास आ चुके हैं डॉकिंग के। सॉरी, क्योंकि इसमें टाइम लग गया तो कॉन्स्टेंटली आपको दिखा नहीं पाया, लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जब ये सारे डॉट जो हैं, ये एस्ट्रिक साइन जो है कंप्लीट हो जाएंगे, 100% कंप्लीट हो जाएगा और आपके पास यहाँ पे एक मैसेज आएगा कि रिफाइनिंग रिजल्ट डन। तो आपके पास ये एक टेबल फॉर्म में आपके सारे रिजल्ट्स आपके पास आ जाएंगे। तो ये वो अलग-अलग पोजेस जिनकी मैं बात कर रहा था, मॉलिक्यूल के अलग-अलग कंफर्मेशन और उनके जो डॉकिंग स्कोर हैं वो आपको दी हुई है, वो नेगेटिव में वैल्यू दी हुई है किलो कैलोरी पर मोल की, और जितनी नेगेटिव वैल्यू होती है उतना अच्छा जो है वो पोज माना जाता है। और देख रहे हैं आप इसमें कि 8.3, 8.3, 8.1 जो है काफ़ी अच्छा स्कोर जो है वो मॉलिक्यूल ने हमें दिया है। तो कमांड विंडो में जो रिजल्ट हाईलाइट होंगे उनको आपने सेव करना है, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है, वो बाइंडिंग एनर्जी बताते हैं।
और जो आपकी फाइल्स हैं उसमें जो है वो कंफर्मेशंस आती हैं। तो आप देखेंगे जैसे ही <clears throat> ये पर्टिकुलर जो है पूरा रन हो जाता है, आपका टाइम लगता है इसमें। अगर आप एग्जॉस्टिवनेस ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, कम यूज़ कर रहे हैं तो एकदम से भी हो जाता है। तो और अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देखेंगे कि इस तरह से आपको अलग अलग पोजेज मिलेंगे। तो एक तो ये हो गया। अब आप कहेंगे ये तो एक ही है, लेकिन जब आप राइट साइड में जाएंगे, इसको मैं थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूँ क्योंकि मेरी ये स्क्रीन है यहाँ पे, इसलिए आपको दिखेगा नहीं। बिल्कुल यहाँ पे एज में होता ऑप्शन। तो आप देखेंगे यहाँ पे रेजिड्यूज नाइन रेजिड्यूज हैं। तो स्टेट वन, तो आप इसको इस तरह क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे, ये देखिए अलग अलग पोजेज दिखा रहा है ना आपको। अब मैं इसको बड़ा करके आपको जूम इन करके डिटेल में दिखाता हूँ। तो जब डॉकिंग कंप्लीट हो जाती है तो आपके पास अब मूवी भी आप प्ले कर सकते हैं, लेकिन उसमें आपको कुछ खास दिखेगा नहीं। लेकिन स्टेप बाय स्टेप आप देखेंगे तो सारे पोजेज आपको दिखेंगे। ये देखिए वन, राइट, इसको मैं पॉज कर देता हूँ। ये देखिए अब इस वक्त विदाउट प्रोटीन इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं लग रहा है। तो इसमें अगर मैं प्रोटीन ऐड कर देता हूँ ना, तो आप देखेंगे कि कितना जो है आपको इंफॉर्मेशन मिलती है। तो ए एच एल ओनली जो है आ, वो ऐड कर रहा हूं मैं दिखाने के लिए कि जो नेचुरल पोज है वो क्या है, और ये दूसरा आपका डॉकिंग पोज है। मैं आपको दिखाऊंगा कि अलग अलग डॉकिंग पोज कितने कितने डिफरेंट होते हैं। तो आपको बहुत अच्छे ढंग से एक्सपेरिमेंट करना होता है और आपने सारे पैरामीटर्स चेक करने होते हैं, उसके बाद कोई भी प्रेडिक्शन आप कर सकते हैं। इन सिलिको में आप सिर्फ आपको रिजल्ट मिलता है तो आपने सिर्फ उसको सजेस्टेड के तौर पे लेना है, कंफर्मेटरी नहीं होते वो, आपको एक्सपेरिमेंटली वैलिडेट करने पड़ते हैं सब। तो आ, अब नेक्स्ट जो है वो मैं प्रोटीन भी ऐड कर लेता हूँ ताकि जो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन हमें डिटेल में मिल सके। तो आप देखिए यहाँ पे बिल्कुल डिफरेंट पोजीशन में है। तो ये जो है पोज, ये मैं सेलेक्ट नहीं करूंगा क्योंकि ऑब्वियसली नहीं। अब ये देखिए, आप इस पोज को देखिए और उसके बाद नेक्स्ट को देखते हैं। ये देखिए, ये काफ़ी ज़्यादा क्लोज रेप्लिका है, जो नेचुरल लाइगेंड जो ब्लू में है, साइन में है, और ग्रीन में आप देख रहे हैं कि कितना सिग्निफिकेंटली ओवरलैप जो है इनका हो रहा है, लेकिन काफ़ी डिफरेंस है। आ, थोड़ा सा डिफरेंस है, काफ़ी तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन अगर आप जैसे चेंज करते रहेंगे तो ये देखिए आप जो है ये अलग अलग कंफर्मेशन जो है वो एक्वायर कर लेगा उसमें। तो बेस्ट तो अभी तक दोस्तों जो आई थिंक थर्ड पोजीशन जो है इसमें हमें दिख रहा है यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से बिल्कुल ओवरलैप हुआ है। तो इस तरह से आप जो हैं इनके स्ट्रक्चर्स, आप अलग-अलग स्ट्रक्चर्स आपको मिलेंगे और ये सारे स्ट्रक्चर आप एनालाइज कर सकते हैं। सारी इंफॉर्मेशन आपको जो है PyMOL में मिल जाती है, क्योंकि PyMOL में आप वो जो कैलकुलेट कर सकते हैं डिस्टेंसेस रेजिड्यूज की। तो आप देखेंगे कि आपकी जो ड्रग मॉलिक्यूल है, जैसे इसके केस में अब नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट ये होगा कि मुझे एक पर्टिकुलर लाइगेंड मॉलिक्यूल है वो सिलेक्ट करना है और मैं फिर इसमें डॉक करके ये एक्सपेरिमेंट रिपीट करूंगा। यूजुअली आज के डेट में हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग की वजह से क्या हो जाता है कि ये ऑटोमेट भी कर सकते हैं आप प्रोसेस की आपके पास एक सुपर कंप्यूटर है, आप डेटाबेस बनाइए जिसमें आप अपना प्रोटीन ऐड कीजिए और मिलियंस ऑफ लाइगेंड्स जो हैं आप स्क्रीन कर सकते हैं। तो आप एक बारी उसको कमांड दीजिए, आपको स्क्रिप्ट लिखनी पड़ेगी, आप कमांड दीजिए, उसके बाद ये डॉकिंग जो है रन होती रहेगी एक रिसेप्टर पे, सेम पोजीशन पे जो है वो मॉलिक्यूल डॉक होते रहेंगे, डॉक होते रहेंगे और आपको स्कोर जो है उसका मिलता रहेगा एक स्पेसिफिक फाइल में। तो ये था दोस्तों ओवरऑल डॉकिंग का एक्सपेरिमेंट। तो उम्मीद है कि आप इसको कोशिश करेंगे तो रेप्लिकेट कर पाएंगे। अगर आपको बीच में कोई प्रॉब्लम आती है, जो कि मुझे लगता है कि काफ़ी जगह पे आएगी, जैसे एरर्स आ जाती हैं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कांटेक्ट कीजिए। मेरे पास जो है इसकी एक स्क्रिप्ट भी है जो मैंने लिखी हुई है कि आपने स्टेप बाय स्टेप किस तरह से इसको फॉलो करना है, तो वो भी आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको स्क्रिप्ट भी प्रोवाइड कर सकता हूँ जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। और उसमें मैंने कुछ एक चीज़ें लिखी हुई हैं जो कि ट्रबल शूटिंग के तौर पे काफ़ी मेरे लिए जो है वो मैंने फ़ायदेमंद समझी है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको जो है मॉलिक्यूलर डॉकिंग का कंप्लीट tutorial, अभी थोड़ा सा बीच बीच में मैंने काफ़ी तेज़ी से इसको कंप्लीट किया है क्योंकि बहुत लंबा हो जाता नहीं तो वीडियो, और लंबी वीडियो फाइल्स जो होती हैं वो हैंडल करने में भी दिक्कत होती है हमें। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको जो है ये क्लियर हुआ होगा काफ़ी हद तक, आपको अब थोड़ा आइडिया होगा कि किस तरह से करनी है। यहाँ पे मैंने आपको हिंदी में बताने की कोशिश की है कि किस तरह से आप ये प्रोटोकॉल फॉलो जो है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको जो है सही इन्फॉर्मेशन मिली होगी और आप खुद से ट्राई करेंगे, ज़रूर ट्राई करेंगे और देखेंगे आप कहाँ तक सक्सेसफुल हो सकते हैं इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट में। और मैं मिलूँगा अगले वीडियो में जहाँ पे हम इसी तरह से इंटरेस्टिंग और नए नए एक्सपेरिमेंट्स और नए नए लेक्चर्स ट्यूटोरियल्स लेके आएंगे आपके लिए और उनको डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो उम्मीद है दोस्तों कि आप चैनल को सपोर्ट करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे चैनल को और हमें मौका देंगे कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियोस जो हैं वो लेके आएँ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।